आपकी एक गलत परचेज लेकर जाती है आपको सेल्फ डाउट में और उसके बाद आप शीशे के सामने खड़े होकर करते हैं नेगेटिव सेल्फ टॉक जो डैमेज करता है आपकी इमेज और पर्सनालिटी दोनों को ही। ये एक विशेष सर्कल है जिससे हम निकल नहीं पाते। हम अपनी कपड़ों से भरी अलमारी के सामने नथिंग टू वेयर सिचुएशन में खड़े रहते हैं, वो इसी का नतीजा है। इस वीडियो के एंड तक मुझे पूरी उम्मीद है कि आप बन जाएंगी एक smart shopper इन सारी स्ट्रैटेजीज को अपनाकर। मैं हूं विनी और आप देख रहे हैं TheHopeStory. Money can't buy happiness, ये जिसने भी कहा शायद उसे नहीं पता था कि कहाँ जाना है shopping के लिए, और हम सबको जाना है shopping के लिए वहाँ जहाँ लगी हो सेल। सेल में shopping करना एक बहुत ही स्मार्ट मूव है हम सबके लिए, क्योंकि मार्केट में end of the season sale के अलावा बहुत सारी सेल हैं जिसमें हमें मिल जाते हैं बहुत अच्छे prices. Eid sale, Holi sale, Diwali sale, women's day sale, Valentine special sale, ऐसी बहुत सारी सेल हैं जो मार्केट में हमें देती हैं ऐसे प्राइजेस जिससे बचा सकते हैं हम बहुत सारे पैसे और कर सकते हैं बजट परचेजिंग। और सबसे आसान तरीका क्या है राइट टाइम में सेल में पहुंचने का, वो है ब्रांड की मेंबरशिप्स। आप हर एक ब्रांड के पास अपना फ़ोन नंबर दे सकते हैं जिससे वो आपको अपडेट कर सकें कि उस ब्रांड की सेल जो है वो कब शुरू हो रही है। मेंबरशिप लेने से आपको पॉइंट्स भी मिलते हैं और ये एक एक्स्ट्रा बेनिफिट है, आपको बर्थडे, एनिवर्सरी डिस्काउंट्स भी मिलते हैं। अगर आप यूजुअली लोकल मार्केट से shopping करती हैं तो आप छोटे-छोटी दुकानों पर छोटे वेंडर्स को भी अपना फ़ोन नंबर उनके डेटाबेस में ऐड करा सकती हैं। आजकल सारे शॉपकीपर्स अपने कस्टमर्स के टच में रहना चाहते हैं और उन्हें अपडेट करना चाहते हैं डील्स के बारे में और सेल स्कीम्स के बारे में। तो आपको सबसे पहला स्टेप ये लेना है एक smart shopper बनने के लिए कि आपको अपनी कम से कम 70% परचेजिंग करनी है सेल में से। दूसरा स्टेप जो हमको लेना है एक स्मार्ट बायर बनने के लिए वो ये है कि हमें समझना है अपने कलर पैलेट को। यूजुअली हम सबका वार्डरोब होता है 5 कलर से डोमिनेटेड। हम ज़्यादातर उन्हीं 5 कलर्स के आसपास घूमते हैं जिनमें हम कॉन्फिडेंट फील करते हैं या हमें लगता है ये कलर्स हमारे ऊपर यूजुअली सूट करते हैं। अगर मैं आपको अपना एग्जाम्पल दूं तो मैक्सिमम कपड़े मेरे वार्डरोब में या तो ब्लैक हैं या वाइट हैं या क्रीम है या पिंक है और या रेड है। इन्हीं कलर्स के आसपास रहती है मेरी मैक्सिमम परचेजिंग। तो आपको समझना ये है कि आपको मार्केट में shopping करते वक्त 80-20 के रूल को यहाँ पर फॉलो करना है। आपको 80% परचेजिंग वो करनी है जो आपके उन कलर्स के साथ मिक्स एंड मैच हो सके और 20% आप कर सकती हैं नए कलर्स को ट्राई। इससे आप कभी भी नहीं आएंगी नथिंग टू वेयर सिचुएशन में। आपको अपने पैसे उन कलर्स पर इन्वेस्ट करने हैं जो ज़्यादातर आप पहनती हैं। Human body is the best work of art, तो इसीलिए आपको अंडरस्टैंड करना है अपने आउटर अपीयरेंस को, जिसमें सबसे पहले आपको समझना है कि आपका बॉडी शेप क्या है और आपको करनी है परचेजिंग अपनी बॉडी शेप के अकॉर्डिंग। यहाँ पर यह भी बहुत ज़रूरी है कि आप अंडरस्टैंड करें अपने स्किन के अंडरटोन को, क्योंकि वो भी बहुत मैटर करेगा आपके आउटर अपीयरेंस को अच्छा दिखाने में। सेलिब्रिटीज़, फैमिली और फ्रेंड्स से इन्फ्लुएंस होना नेचुरल है, लेकिन हमको कॉपी नहीं करना है किसी के भी स्टाइल को। हमें क्रिएट करना है अपने लिए एक खुद का सिग्नेचर स्टाइल जो कि बनाता है आपको अपने आप में यूनिक। आपकी shopping विजिट अपने सिग्नेचर स्टाइल के लिए होनी चाहिए, किसी दूसरे को कॉपी करने के लिए नहीं। यही बनाती है आपको भीड़ से अलग। Trial room is your best room. आप उठाती हैं एक ड्रेस को पहली नज़र में पसंद करके और जैसे ही आप ट्रायल रूम में उसे ट्राई करती हैं आपकी चॉइस फ्लॉप हो जाती है। और ऐसा इसलिए भी हो सकता है कि आपने प्रॉपर मेकअप नहीं किया है, आपने प्रॉपर इनरवेयर नहीं पहने हैं या आपने प्रॉपर हेयर स्टाइल नहीं बनाया है और यहाँ तक कि आपने प्रॉपर फुटवेयर भी नहीं पहना है। तो आपको इन सब बातों का ध्यान रख के ही किसी आउटफिट को ट्राई करना है ट्रायल रूम में। और किसी भी आउटफिट को आपको रिजेक्ट भी नहीं करना है ट्राई करे बिना, क्योंकि मोस्टली बेसिक सिंपल आउटफिट्स के साथ ऐसा होता है कि वो ट्राई करने के बाद ही अच्छी लगती हैं। इसलिए ट्राई करे बिना किसी जजमेंट पर आ जाना आपको नहीं देगा एक अच्छा shopping एक्सपीरियंस। एक अच्छा वार्डरोब क्रिएट करने के लिए मैंने और आपने बहुत बार अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस को सेट किया है। हमने सेट किए हैं अपने बजट अपनी shopping के लिए और हम हर बार उसमें फेल हो जाते हैं। तो जो नेक्स्ट स्ट्रैटेजी आपको अपनानी है अपनी shopping पर जाने से पहले वो ये है that invest in accessories. यहाँ मेरा कहने का मतलब ये है कि don't invest too much on clothes. Different style, silhouettes और कलर्स फैशन से आते जाते रहेंगे। जो नहीं आउट होगा वो है अच्छी एक्सेसरीज। तो चार एक्सपेंसिव आउटफिट लेने से अच्छा है कि आप तीन आउटफिट ऐसे लें जो ऑन बजट हो और एक अच्छी एक्सपेंसिव एक्सेसरीज में इन्वेस्ट करें, क्योंकि अच्छी एक्सेसरीज कर सकती हैं आपकी पुरानी आउटफिट्स को भी फैशन स्टेटमेंट में कन्वर्ट।
Be open to change, new skills को ट्राई करना, अपनी पर्सनालिटी को एक्सप्लोर करना, फेसबुक, इंस्टाग्राम और बहुत सारी नई वेबसाइट से ट्राई करना ऑनलाइन shopping, इन सब के लिए हमें तैयार रहना चाहिए। ऑनलाइन मार्केट एक बहुत ही बजट फ्रेंडली shopping का एक्सपीरियंस आपको देती है। मैं मानती हूँ कि ये रिस्की भी ज़रूर होती है और इसके लिए भी आप कुछ स्ट्रैटेजीज़ को अपना सकती हैं। वो ज़रूर ही अगला टॉपिक हो सकता है हमारे वीडियो का, और आप मेंशन कर सकती हैं कमेंट बॉक्स में कि आप सीखना चाहती हैं क्या ऑनलाइन के लिए भी कुछ shopping स्ट्रैटेजीज़, क्योंकि जो इंडियन गारमेंट इंडस्ट्री ने 2030 में ऑनलाइन बूम एक्सपेक्ट किया था वो कोविड नाइन्टीन ले आया 2020 में। इसलिए हमें ऑनलाइन shopping को भी एक्सप्लोर करना चाहिए एक बजट फ्रेंडली shopping एक्सपीरियंस के लिए। स्ट्रैटेजीज तो हम बहुत सारी बना सकते हैं एक smart shopper बनने के लिए, लेकिन जो हो नहीं पाता वो ये है कि हम कमिटेड नहीं रह पाते हैं इन स्ट्रैटेजीज के साथ। तो प्रैक्टिकली इन स्ट्रैटेजीज के साथ कमिटेड रहने के लिए हमें क्या करना चाहिए? अगर आप सच में सीरियस हैं एक smart shopper बनने के लिए तो आप ले सकती हैं एक या तो रेड या येलो या ग्रीन कलर का पेपर और उस पर इन सारी स्ट्रैटेजीज को लिख लीजिए। हो सकता है कोई और भी स्ट्रैटेजी आप इन स्ट्रैटेजीज के साथ अटैच करना चाहती हो। उस पेपर को फोल्ड करके अपने उस पर्स में रखिए जिसको लेकर जाती हैं आप shopping के लिए। आप जितनी बार भी उस पर्स को खोलेंगी परचेजिंग करते वक्त, वो पेपर आपको याद कराएगा आपकी स्ट्रैटेजीज़ को, जो कि एक बहुत ही स्मार्ट तरीका है अपने आप को रिमाइंडर देने का। और जब ये रिमाइंडर आपके ब्रेन को बार-बार मिलेगा तो आप खुद ही देखेंगी कि बाय डिफ़ॉल्ट ये स्ट्रैटेजीज आपके नेचर में डेवलप हो जाएंगी। ये एक बहुत ही आसान तरीका है अपने आप से कमिटमेंट को निभाने का। आपके कमेंट ही डिसाइड करते हैं मेरे आने वाले वीडियोस के सब्जेक्ट को, तो कमेंट करने के साथ-साथ वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और वो जो बेल बटन आपको दिख रहा है उसे ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे जैसे ही वीडियो आए आपको उसका नोटिफिकेशन आ जाए। डेली अपडेट्स के लिए आप मुझसे कनेक्ट हो सकती हैं इंस्टाग्राम पर, मेरा आईडी है TheHopeStory ऑफिशियल, और मैं जल्दी ही मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep going and keep growing.